Welcome to pure cooking summer special में आज बना लेंगे fruit cream with ice cream, जो Hyderabadi शादियों में सर्व किया जाता है। बनाना बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है और समर्स में बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक fruit cocktail का बॉक्स लिया है। इसे अनबॉक्स कर लेना है अच्छे से ध्यान से और इसे निकाल लीजिए और निकाल के जो इसका सिरप है इसे डिस्कार्ड कर दीजिए और इस तरह से छन्नी में रख दीजिए ताकि सारा सिरप निकल जाए इसमें से। अब एक मैं पैन ले रही हूँ, इसमें आइसिंग वाटर रखेंगे ताकि क्रीम जो है फटे नहीं। और एक बर्तन में हम ये Fresh Cream ले लेंगे 300 ml और इसको अच्छे से विस्क कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स बाकी ना रहे। अब इसमें ऐड करेंगे condensed milk half cup, half tin के जितना डाल दीजिए। मैं होममेड Condensed milk ऐड कर रही हूँ। इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पे शेयर की हुई है, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक शेयर कर दूँगी, तो आप वहाँ से देख के Condensed milk बना सकते हैं। अगर रेडीमेड यूज़ कर रहे हैं तो हाफ टिन यूज़ कर लीजिए। अब इसको अच्छे से विस्क कर लेंगे। जब हमने fruit cocktail छान के रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें कुछ फ्रूट्स डालेंगे, लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि फ्रेश फ्रूट जो भी आप इसमें ऐड करें वो सिट्रस ना हो, जैसे कि मौसम्बी या ऑरेंज ना हो, वरना क्रीम फट जाएगी खट्टे की वजह से। इसमें सारे मीठे फल ऐड करने हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है पिल जिसे मैंने पील किया है, दो बनाना बिल्कुल बारीक बाइट साइज़ में कट करके ऐड कर दीजिए। इसमें आप ग्रेप्स भी ऐड कर सकते हैं अगर मीठे हो, अगर मैंगो सीज़न है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। इसमें मैंने वन टेबल स्पून कटे हुए काजू और बादाम भी ऐड किए हैं। इसे अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए इसे फ्रिज में रख दीजिए ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए, क्योंकि ये डेजर्ट हमने चिल्ड सर्व करना है। अब सर्व करने के लिए एक फैंसी सा बाउल ले लेंगे। इसमें ऐड करेंगे पहले फ्रूट क्रीम जो हमने बना के तैयार की हुई है। इसके ऊपर से रेडीमेड Ice Cream ऐड करनी है। मैंने यहाँ पे अंजीर फ्लेवर की Ice Cream यूज़ की है। आप चाहें तो वेनिला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी आपकी पसंद से कोई भी Ice Cream इसके ऊपर डाल के सर्व कर सकते हैं। इसके ऊपर से थोड़ी सी Tutti fruity ऐड करेंगे जो बहुत अच्छी लगती है खाने में और दिखने में। और Pineapple crush ऐड कर रही हूँ। उसमें कोई भी किस्म का आप फ्रूट क्रश ऐड कर सकते हैं, जैसे strawberry crush, mango crush, kiwi crush वगैरह आप कोई भी अपनी पसंद से ऐड कर सकते हैं। चलिए ठंडा ठंडा सर्व कर देंगे fruit cream with ice cream, बहुत ही मज़ेदार लगता है। इसको मैंने garnish किया है चोको स्टिक से, ये आपको अवेलेबल मिल जाएगी आसानी से कोई भी शॉप में। तो ये इजी tasty क्विक डेजर्ट की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको डिजर्ट्स की रेसिपी अच्छी लगती है, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ के लिए। Thanks for watching.